अब हमने आगे तक पढ़ लिया था तो अब स्टार्ट करते हैं जैसे कि टीपी यूडीपी के बीच में कंपेरिशन देख लिया क्या क्या होते हैं अब हम देखते हैं आइडेंटिफाइज इंटरफेस एंड केवल इसूज जो इंटरफेस और केवल के जो इसूज होते हैं किसके स्टैक के होंगे कोलीजन है हैं अब हमारा यह हो चुका है यह यह हमाज पढ़ लेंगे यह सारे मैंने फॉर्स्ट वीडियो में बता दी हैं फॉर्स यं सेके वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं तो इस टाड़ते हैं यह हमारा अज का टॉपिक यह चीज रहेगी आज की हमारी टॉपिक तो अब हमें स्टार्ट करते हैं कीव एन इंटरफेस के इसू हमारे पास एक स्विच है तो इन इंटरफेस में क्या है आपस में क्या होती है स्विच के उपर केवल से क्नेक्टेड होगी पीसीज कनेक्टेड तो यह स्विच क्यों है ठीक है स्विच के उपर केवल कनेक्टेड है और इन दोनों के बीच में जब भी इंटरफेस से और system के बीच में कोई भी error होगा तो error किसके बीच में क्या होगी interface और cable के बीच की issues होगी तो पहला जैसे कि अपने देहां देखे collision है, collision हो सकती है error हो सकती है, mismatch, duplex हो सकती है और speed की issues हो सकती है तो पहले हम देखते हैं कि जो issues है वो issues क्या क्या है ठीक है, तो पहला issues है हमारा पास collision collision क्यों होता है network में collision होता है या तो user, दो user है आपस में एक ही physical medium use कर रहा है data transmit करने के लिए और वो भी data का एक ही time पे दोनों user data को transmit करेगा send करेगा और receive करेगा suppose that कि A send कर रहा है और B को receive करना था बट क्या हुआ, at a time भी B ने भी भी भीज़ दिया, अब ठीक है वाई अब आपने यहां से निकला यह भी पहुचा गया, यहां पर भी हो गया, अब दोनों के बीच में क्या है, medium का हो गया, single medium है इस case में क्या होगा कि यहां पर data collision होगा और यह packet drop हो जाएगी, इस case में क्या होगा, या तो दुबारा से link establish होगा, दोनों के बीच में connection establish होगी और फिर send करेगा, या तो इस case में क्या होता है, collision रोपने के लिए या तो आप hold करिए packet को या फिर आप आगे भेजेंगे तो collision हो सकती है, ठीक है, होगी तो अब switch वाला case क्या है जब switch लगी हुई है, हमारे पास network में switch से systems connected है ठीक है, multiple systems connected है तो अब कैसे होगी तो इसको रोपने के लिए two types है, ठीक है हम क्या चेक करेंगे switch के उपर चेक करेंगे interface का status और दूसरा क्या चेक कर सकते हम interface का detail, description तो जैसे हम switch के configuration mode पे जाएंगे और privilege mode पे जाएंगे privilege mode पे लिखेंगे, show interface जब show interface हम use करेंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा वहाँ पे कि line protocol line protocol के बारे में पता चल जाएगा जो कि layer 1 के उपर काम करता है, ठीक है layer 1 के उपर काम करता है तो वहाँ पे हमें पता चल जाएगा line protocol दूसरा क्या होता है show interface description description जब हम show interface description पता करेंगे तो यहाँ पे क्या पता चल जाएगा हमें protocol का status protocol का status पता चल जाएगा protocol status आप है, down है क्या है, connected है नहीं है ठीक है, तो इसमें हमें पता चल जाएगा तो और और क्या है अब चली मैं दिखाता हूँ एक picture के picture गंद दिखाता हूँ कैसे दिखती है तो मैं फोटो में दिखा रहा हूँ आपको कैसे दिखता है जिसे so interface किया मैंने, so interface किया ठीक है, यहाँ पे यह जो है so interface किया जब हम किसी switch के उपर so interface करेंगे तो हमें क्या क्या information मिलेगी जो interface की पूरी information हमारे पास आजएगी उसके speed क्या है, bandwidth कितनी है, delay कितना है यह up है या down है तो सब यह नेरा different switch का है और यह वाला different switch का है यह किसी other switch का है यह मैंने कहीं और से image लिए है और यह image के कोई और है तो इसमें क्या है, कि जब हम so interface करेंगे तो हमें port की information सारी मिल जाती है कि क्या क्या है, पूरी detailed information होती है और जब हम description चेक करते हैं तो description में हमें क्या पता चल जाता है protocol status भी पता चल जाता है प्रोटोकल का है, description भी क्या हो रहेगी description के अंदर जो क्या है, क्या है हम तो इसको description भी डाल सकते है तो status क्या है administratively down है, up है या down है तो यह interfaces कौन से है VLAN 1 है, यह VLAN है Fast Ethernet के interfaces है, 14 तक है तो 14 watts, मैंने इसमें 14 watts तक दिख रही है तो first में क्या है, कि हमारे पास interface करेंगे, तो हमें layer 1 की information जो होती है वो इसमें हमारे पास मिल जाती है और interface detail जब करते है और description करते हैं तो हमारे पास क्या information आ जाती है कि protocol type भी पता चल जाता है जो कि layer 2 का होता है, layer 2 का status पता चल जाता है, कि layer 2 का layer to work कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो यह होती है इसमें क्या होता है कि हमें बिल्कुल दिख रहा है चलो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि line protocol is up ठीक है protocol मतलब पहले क्या है सबसे पहले fast internet 00 is 0 line protocol is up in the case that means connected है ठीक है भई यह connect हो गया तो इसके अंदर और भी सारी चीज़ें information आ रही है जैसे इसकी bandwidth कितनी है डिले कितना है reliability कितनी है ठीक है encapsulation है keep alive है 10 seconds है full duplex है half duplex है ठीक है arc type क्या है इसका mac address यहाँ पे होगा mac address क्या है port का उस particular port का इसके बाद क्या है packets input कितने हुए है CRC क्या है input error यह अभी चलो next में हम यह भी देखी लेते हैं इसी में देख लेंगे hardware line address मतलब mac address क्या है तो यह सारी चीज़े यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगी ठीक है फिर और आप जैसे कि हमने यह देखा तो हमाज पास क्या होते है show interface status जब हम चेक करेंगे तो इसमें हमें क्या देखी का layer 1 के क्या क्या चीज़े चल रही है तो layer 1 में क्या क्या issues होती है वो भी हम discuss कर लेते हैं क्योंकि दो तरीके की है तो layer 1 क्या है layer 1 मतलब layer 1 मतलब physical network physical physical medium ठीक है physical medium में क्या क्या आता है एक interface होगा और दूसरा क्या होगा दूसरा होगा cable connectors तीसरा आप connectors ले लो ठीक है और भी चीज़े आती है चौथा ये interface या समझ इसको हम बोल देगे ethernet ethernet port land port ठीक है ये सारी चीज़े होगा तो अब क्या है कि जैसे एक ही मैंने बताया जो लोग हम देख लेते हैं कि क्या क्या होती है तो ये एक image है ठीक है तो इसमें troubleshooting steps क्या क्या है फस्ट है layer 1 के problems क्या है interface is administratively shut down मतलब क्या हो सकता है cable connected है आपके switch से cable connected है मतलब या तो cable दोनों साइड से disconnected है एक switch है switch के साथ एक PC लगी हुई है ठीक है आप क्या है cable आपस में disconnected है ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है कि आपका क्या है डिवाइस का क्या है आपने power on ही नहीं कर रखा है broken connection which cause loose connection मतलब ये तो broken connection है जो आपने crimping की है जब cable बनाते टर्म आपने crimp किया था हो सकता है कि वो क्या है loose connection है उसका bent on straight cable which leads broken wires और fiber मतलब bend हो सकती है cable कहीं से मुड़ा तुड़ा है कुछ भी है या फिर broken हो रखा है जैसे कि broken है और fiber भी break हो जाती है उस case में भी क्या होगा आपका link protocol down दिखाए link down दिखाएगा और protocol भी down दिखाएगा ठीक है इसके बाद क्या है electronic magnetic interface आपके cable में क्या होता है कि हमारे जो cable जारी होती है वो ethernet cable भी साथ में जारी होती है और क्या होता है power की भी cable जारी होती है power की cable जब जाती है तो वहां पर positive और negative ठीक है दोनों जो होती है electron flow करता है उस case में क्या होता है magnetic field generate होता है और यह क्या कर सकता है आपके ethernet cable के जो आप साथ में जा रही है उस case में issue create कर सकता है बड़ जो नए level के cables हैं जो नए cables हैं उसमें issues नहीं होती है तो यह रहेगा यही है इसके अलावा हम देखते हैं कि अब जो है status अब इसके बाद क्या रहता है status है तो cables की क्या क्या जब हम check करेंगे तो interface के status कैसे कैसे दिखेंगे मतलब इसके types जो है admin down है up है down है और इसका protocol type क्या है जैसे कि यह है different different है इसके बारे में भी हम तो मैं इसके बारे में भी आपको बता देता हूं कि यह क्या चीज़े होती in case जब आप switch configuration करते हैं या फिर आप switch के उपर हैं आपको नहीं पता है कि next आपके पास किसी और चीज का access नहीं है और आप switch के पास खड़े हैं show interface details तो आपने क्या देखा कि आपका जो line status है जो line status है वो क्या है administratively down है और protocol status भी क्या है down है और interface status भी क्या है disable है मतलब तीनो case में आपने सबसे common चीज क्या है कि administratively down है मतलब कि admin नहीं इसको manually down किया इस state में क्या है shutdown command use हुई होगी ठीक है तो आप क्या गरेंगे उसको configuration mode पर जाएंगे configuration mode पर जाएंगे और configuration mode पर जाएंगे पहला आप जाएंगे configuration mode पर जाएंगे configuration mode पर जाने के गाद आप वहाँ पर interface select करिए interface fs0.0 ठीक है फिर उसके बाद आप interface mode पे चले जाएंगे interface पे जाती है आप क्या करिए no shut down command चलाएंगे इस case में क्या होगा यह interface अप हो जाएगा और हमारा काम करने लग जाएगा अब क्या है link भी down है link status not connected है और क्या protocol status भी down है मतलब cable नहीं attached है bad cable है wrong cable point out है the speeds are mismatch speed mismatch हो सकती on the two way connected devices ठीक है और दूसरा क्या हो सकता है shutdown भी हो सकता है या फिर error disable mode के अंदर चला गया होगा interface shutdown है यह powered off है ठीक है मतलब device क्या है उस side से power off है एक side आपका interface तो आप है इस case में क्या था कि आपका जो है यहाँ switch के उपर क्या configured है administratively switch के उपर down किया गया है ठीक है switch is configured as a interface is configured with the shutdown command ठीक है दिख रहे है आप यह मैं दुबारा लेता हूँ interface is connected interface is connected with the shutdown command लेकिन जब आपके पास यह दोनोंची is down है आपके पास line status भी down है protocol भी down है और interface not connected है मतलब आपका यहाँ से तो line status अप है यह दूसरा side भी up है मतलब यह switch down था ठीक है यह switch down होने के वैसे यह down जारी थी लेकिन यहाँ पर क्या है यह line status down है मतलब switch on है और interface भी up है ठीक है मतलब no set command नहीं no set है shutdown नहीं है दूसरा गया protocol क्या है आपका down है क्यों क्योंकि जब protocol था भी connect होगा जब आपका source और switch और user आपस में connect होगे तो यह भी नहीं है और not connected क्यों है not connected मतलब यह अपना काम कर रहा है not connected इसलिए है क्योंकि आपका भीया cable दूसरी side से या तो broken है या कुछ भी है कुछ भी है लेकिन switch के उपर से switch का कोई इसमें roll नहीं है तो इस case में क्या क्या हो सकते है cable नहीं हो सकता है bad cabling मतलब कि crimping की है या फिर connector है या फिर कुछ भी है broken हो गया है devices है हो सकता है कि ये ethernet वाली है और इसका mismatch हो रहा है कि दूसरा switch है एक switch हो है दूसरा switch है इसके उपर आपस में दोनों में connectivity है ये ethernet port है और ये gigabit port है तो speed mismatch हो गई है ठीक है gigabit 1GBPS का होगा ethernet कितने का होगा 100 Mbps का 100 Mbps का होगा थी कि इसे साफ से ये हो रखी है ठीक है the device on the other end के वाल इस device के दूसरे साइड पर क्या हो सकती है जो device मतलब switch के दूसरे साइड पर के वाल तो power off है ये device shutdown है ये error disable mode में चला गया error disable कव होता है जब हमारे पस कोई भी switch है switch के उपर हमने port security configure कर रखी है और Mac bending कर रखी है उस case में क्या होता है कि जब भी आपका same match address match नहीं करेगा तो क्या करेगा port disable हो जाएगा error disable mode में चला जाता है तो ये security का part है ये कभी हमने switching जब हम करेंगे configuration करेंगे तो इस टाइम में ये भी practical में कर लोगा third क्या है पहला हो गया हमारा third क्या है third है हमारा की ठीक है भी आपका line ये भी line state आप है protocol or not connected इस case में क्या है an interface up down state is not expected on the land switch physical interface मतलब या तो ये cable के अंदर कुछ issues हो सकती है तो आप इक्काम करिए कि आप है न आप इस case में आपका ये चल जाएगा ठीक है चौथा क्या है आपका line status down है protocol error disable में चला गया है interface error disable में चला गया है तो security क्या हो गया आपका enable हो गया और करक है आपने इंटरफेस के लिए तो आपको क्या करना होगा port security हटाना होगा चौथा क्या है अब किस condition में fluent work करेगा जब आपका line status भी up होगा protocol status अप होगा और interface status connected होगा इस condition में आपका work 100% करेगा ठीक है इसके बाद है जो हमारे पास चीजे हैं वो ये है कि हमारे पास ये है अब आते हैं हम कि क्या क्या होती है जब वो interface के अंदर क्या क्या collision होते है collision जब होती है तो उसके लिए क्या क्या होता है जब collision अब इसके अंदर अब हमने क्या क्या देख लिया mismatch हो गया error किस किस type के होंगे अब speed का भी हो गया अब बचा है Collision, तो Collision में क्या है Collision के लिए हम ये Follow करते है, ठीक है इसमें देखे कि आपका क्या है Connected है, मतलब 100 बगे है, 100 बगे है, क्या क्या तीजे चेक होंगी, पहला तो Upper Runet होगा, ठीक है, ये Upper Runet है इसमें Runet है जिसमें आपका क्या है, Frame Size क्या होंगी, 64 बिट है तो Runet के अंदर क्या चेक होती है Frame Size 64 बिट का है कि ने Frame 64 बिट Frame Size ठीक है, ये Runet का ठीक है, दूसरा Giant है Giant क्या होगा, जो आपका Maximum Frame है Giant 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 जो है, वो आपका क्या होगा, Maximum जो Maximum Frame Exceed तो नहीं हुआ है Maximum Frame की जो Size है 1518 बाइट ये Exceed तो नहीं हुआ है तो ये चेक करेगा, नहीं भाई, ये भी नहीं हुआ है उसके अलावा फिर क्या हो जाता है चलो मैं इसको थोड़ा नीचे ले लेता हूँ Copy कर लेता हूँ इसको Giants क्या होता है इसमें 64 bit Byte का Size चेक करेगा ठीक है, bits नहीं था, bytes था ये 1518 bytes है जो इसके Frame की Size है इसमें Frame होगी और ये Frame Size है ये Exceed तो नहीं हो गया है फिर उसके बाद क्या चेक करेगा Input Errors ठीक है, उसके बाद क्या चेक करेगा Input Errors Input Error मतलब जो Data Input हो रहा था तो उस टाइम कोई Error आया तो वो भी 0 होगा फिर CRC चेक करेगा ये इसमें भी कुछ नहीं है Frames भी चेक करेगा Frames में भी नहीं होगा ठीक है इसके बाद Packet On चेक करेगा कि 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 पैकेट आपक में है ये ही था हमारा अभी का जो Topic था ये हमारा यहां पर complete हो जाता है तो जब भी हम practical करेंगे तो ये सारी चीज़ें देखेंगे कि कैसे क्या होती है बस तो हमारा एक और चीज़ खतम हो गया यहां पर identify interface and cable issue हमारा ये भी खतम हो गया ये भी हो गया अब next topic हम पढ़ेंगे IP addressing and submitting ये हमारा बहुत अच्छा topic होता है क्योंकि IP address important है आपका कोई भी device है वो IP address यूज़ करता है जैसे कि हम चेक करेंगे CMD CMD में जब भी जाएंगे Windows के अंदर तो आपको दिखेगा IP config IP config लिखेंगे तो हमें दिख जाएगा कि IP addresses क्या है तो जैसे कि ये है अभी मेरा एक NP cap adapter है जो क्या ले रखा है अपीपा address ले रखा है और इसका IPv6 address ये है IPv4 address ये है subnet mask ये है और default gateway भी है नहीं जैसे कि अभी मेरे पास मैं internet से connected to wifi से तो wifi adapter का क्या है तो पहला इसका है local link local address IPv6 का ये है ठीक है इसका जो मेरे मेरे पास IPv4 address है ये है इसके बाद जो आपका subnet mask है मेरा ये रहेगा फिर इसका gateway जो है IPv6 के लिए ये है और IPv4 के लिए ये है 2.1 है ठीक है इसके बाद जो है Ethernet Bluetooth connected मीडिया क्या है डिसकनेक्टेड है Bluetooth adapter disconnected है और फी चीजें है इसमें जैसे कि LAN wireless LAN adapter media 1 ये सारी चीजें है तो ये हम देरे-देरे जब अभी हम next वाले topic में पढ़ेंगे जब हमारा configuration and verify IP address भी चलेगा तो thanks आप लोग का अब प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और लाइक भी कर देना है